हे फ्रेंड्स, वेलकम. कैसे हैं आप सब? आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे। आज की रीडिंग है हमारी Cancer, Pisces and Scorpio, that means water signs के लोगों के लिए। सन, मून, राइजिंग किसी भी तरह से अगर आप वाटर साइंस से कनेक्ट होते हैं तो ये रीडिंग आप लोगों के लिए हेल्पफुल हो सकती है। इस रीडिंग में फ्रेंड्स हम लोग चेक करेंगे कि आपके पार्टनर्स की करंट एनर्जीज क्या हैं, उनके दिल और दिमाग में आप लोगों के लिए क्या चल रहा है, उनका नेक्स्ट मूव क्या हो सकता है, कब तक हो सकता है, एंड मीनवाइल आप लोगों के लिए क्या गाइडेंस है। रीडिंग timeless है, जब भी देखेंगे तभी रेजोनेट करेगी। जनरल है, कलेक्टिव है, सभी साइंस के लिए है। वैसे तो कैंसर, Pisces, स्कॉर्पियो आपका साइन है, लेकिन आपके पर्सन का जोडियक साइन कुछ भी हो सकता है। सो, हम चेक कर रहे हैं कि आपके पर्सन की current feelings क्या हैं। प्रॉपर एनर्जी एक्सचेंज करने के लिए वीडियो को लाइक करें, पर्सन को अपने विजुअलाइज करें। प्लीज़ डिवाइन यूनिवर्स बताइए, एंजल्स बताइए, जो भी वाटर साइन के लोग हैं उनके पर्सन की current feelings क्या हैं आपको लेकर, उनको लेकर। फाइव ऑफ कप्स का कार्ड है। कैंसर, Pisces, स्कॉर्पियो हो सकता है उनके भी जोडियक यही हों। Five, fourteen and twenty three number आप लोगों के लिए प्रोमिनेंट दिखाई देते हैं। आपके पर्सन की करंट एनर्जीज ये हैं, चाहे आप कांटेक्ट में हैं, चाहे आप लेस कांटेक्ट में हैं, चाहे आप नो कांटेक्ट में हैं, आपके पर्सन बहुत ज़्यादा इमोशनली डिस्टर्ब हैं एंड आपको काफ़ी ज़्यादा मिस कर रहे हैं, डिप्रेशन में हैं टोटली, एंड लाइफ में इस कनेक्शन में ब्यूटीफुल चेंज ला लाना चाहते हैं। नाइट ऑफ कप्स, अगर इन्होंने सेपरेशन खुद से किया है तो यहाँ पर इनको गिल्ट है, इनको रिग्रेट है कि इन्होंने प्यारा सा कनेक्शन तोड़ दिया, बिखेर दिया। अब ये पर्सन आपको अप्रोच करना चाहते हैं एंड इस कनेक्शन की नई शुरुआत करना चाहते हैं, लेकिन स्टिल डिप्रेशन में है, इमोशनली डिस्टर्ब हैं, लेकिन अभी भी एकदम से एक्शन लेते हुए नहीं दिखाई देते। स्लो एंड स्टीडी लाइफ को बैलेंस करते हुए एंड then आपके लिए एक्शन लेते हुए दिखाई देते हैं। सो चेक करते हैं और इनकी फीलिंग्स के लिए क्या कार्ड्स निकल कर आते हैं। ओम साई राम। नेक्स्ट कार्ड है queen of pentacles. Taurus, Virgo, Capricorn energy आपके पर्सन की हो सकती है। Three, twelve, twenty one, thirty number आप लोगों के लिए प्रोमिनेंट हो सकते हैं। आपके पर्सन राइट वक्त का, सही समय का इंतज़ार कर रहे हैं जब वो आपको अप्रोच कर सकें एंड इस रिश्ते में सब कुछ दोबारा से रिक्रिएट कर सके। बॉटम में है हमारे पास जजमेंट। आपके पर्सन इस रिश्ते में जस्टिस चाहते हैं, न्याय चाहते हैं, इंसाफ चाहते हैं, डिवाइन से प्रेयर्स कर रहे हैं, मैनिफेस्टेशंस कर रहे हैं, इस रिश्ते की एक नई शुरुआत चाहते हैं। एंड आपके पर्सन को कहीं ना कहीं पता है, चाहे तो उनके नोइंग, आप दोनों के कॉमन फ्रेंड्स या फिर वो आपको स्टॉक करते हैं, कि अभी भी आपको उनका और सिर्फ उनका इंतज़ार है। आप में से कई लोग मैरिड भी हो सकते हैं और आफ्टर मैरिज आप लोगों का सेपरेशन हुआ हो, ऐसी पॉसिबिलिटी भी है। तो डेफिनेटली आपके पर्सन आपको इमोशनली बहुत मिस कर रहे हैं, आपकी तरफ राइट वक्त आते ही एक्शन लेना चाहते हैं और उस राइट टाइम का बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। और चेक करते हैं मेरे व्यूअर्स जिनकी एनर्जी है Cancer, Pisces, Scorpio, जिनके जोडियक्स हैं, उनके पर्सन उनको लेकर क्या फील कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं। मेरे को एक कार्ड चाहिए, मैं एक ले रही हूँ, दो नहीं चाहिए। सेवन ऑफ वैंड्स का कार्ड है। आपके पर्सन खुद को ऑक्यूपाई करने की कोशिश कर रहे हैं, अपने करियर में, अपने घर पर अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन स्टिल 24 इंटू सेवन उनके माइंड में सिर्फ और सिर्फ आप हो। कहीं ना कहीं आपसे थोड़े नाराज़ भी दिखाई देते हैं, क्योंकि आप भी इनको खुद से अप्रोच नहीं कर रहे, आप चाहते हो कि अब ये एफर्ट्स लगाएं, लेकिन स्टिल आपकी मजबूरियों को भी समझ रहे हैं और कहीं ना कहीं थर्ड पार्टी सिचुएशन की वजह से काफ़ी नाराज़, गुस्से में एंड परेशान दिखाई देते हैं। बॉटम में देखते हैं क्या कार्ड है, एस ऑफ सोर्ड्स। ये आपको क्लैरिटी देना चाहते हैं, आपको दोबारा से अप्रोच करना चाहते हैं, इस रिश्ते में सिर्फ और सिर्फ जीत चाहते हैं, इंसाफ चाहते हैं, न्याय चाहते हैं, जस्टिस चाहते हैं। आपको बहुत ज़्यादा मिस करते हैं और राइट टाइम का वेट कर रहे हैं जब ये आपको अप्रोच कर सकें एंड इस कनेक्शन में सब कुछ दोबारा से रीस्टार्ट कर सकें एंड एकदम परफेक्ट कर सकें। ओम साई राम। आपके पर्सन आपके लिए क्या फील कर रहे हैं? द टावर मोमेंट. आपके पर्सन अब थर्ड पार्टी सिचुएशन में टावर मोमेंट चाहते हैं। आप दोनों की लाइफ में तो टावर मोमेंट ऑलरेडी आ चुका है। आप लोग, आप में से कई लोग सेपरेटेड या फिर लेस कांटेक्ट में दिखाई देते हैं, लेकिन अब आपके पर्सन थर्ड पार्टी सिचुएशन में टावर मोमेंट चाहते हैं। बाय हार्ट चाहते हैं कि थर्ड पार्टी सिचुएशन आप दोनों के कनेक्शन से हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए एंड आप दोनों का कनेक्शन आगे ग्रो करे। बॉटम में है queen of cups. Oh my goodness. Aries, Leo, Sagittarius की एनर्जी प्रोमिनेंट है। सेवन, सिक्सटीन, twenty five number, eight, seventeen, twenty six number आप लोगों के लिए प्रोमिनेंट हो सकते हैं। ये डेट्स आपके लिए प्रोमिनेंट हो सकती हैं। Six, fifteen, twenty four number. आपके पर्सन आपको बहुत प्यार करते हैं एंड आप दोनों की सेपरेशन की वजह कोई फीमेल दिखाई देती है। या तो उन्होंने आपके ओवर किसी रोमांटिक पर्सन को चूज़ किया है, या फिर उनकी मदर, उनकी भाभी, उनकी सिस्टर आप दोनों के रिश्ते के लिए मान नहीं रही, या फिर किसी फीमेल ने उन्हें मैनिपुलेट किया है जिसकी वजह से वो आपकी रिस्पेक्ट नहीं कर पाए, आपकी केयर नहीं कर पाए, इस रिश्ते को नहीं संभाल पाए एंड आप दोनों सेपरेटेड हो या बहुत ही लेस कांटेक्ट में हो। आपने उन्हें समझाने की बहुत कोशिश की, उन्हें मनाने की बहुत कोशिश की, लेकिन आपके पर्सन काफ़ी स्टबर्न है, अपनी जिद पर बने रहे और उन्होंने आपकी एक नहीं सुनी। अब मैं ये देख पा रही हूँ कि हो सकता है कि उनकी फैमिली या फिर जिनके भी मैनिपुलेशन में आकर वो आपसे सेपरेट हुए थे कभी, वो उनको ऑफर्स देती हों, उन्हें मैनिपुलेट करने की कोशिश करती हो या फिर उन्हें बार बार अप्रोच करने की कोशिश करती हो, लेकिन अब आपके पर्सन उन पर विश्वास नहीं करते, उन पर ट्रस्ट नहीं करते एंड अपने में ही खोए रहते हैं, आइसोलेटेड रहते हैं, अपनी ही लाइफ पे फोकस कर रहे हैं एंड डेफिनेटली आपके कनेक्शन के बारे में, आप दोनों के प्यार के बारे में घंटों तक सोचते रहते हैं, आप दोनों के कनेक्शन के बारे में सोचते हैं। द लवर्स की एनर्जी है, प्यार दोनों साइड से है, दोनों साइड से अनकंडीशनल लव है और डिवाइन की ब्लेसिंग्स भी हैं। यूनिवर्स भी आप दोनों को मिलाना चाहता है। क्यों? क्योंकि आप दोनों ही एक दूसरे से बहुत प्यार करते हो। आपके पर्सन सीवियर डिप्रेशन में हैं और डेफिनेटली थर्ड पार्टी सिचुएशन में टावर मोमेंट लाकर आप दोनों के कनेक्शन की एक नई शुरुआत करना चाहते हैं। एस ऑफ कप्स, आपके पर्सन खुद से आपको अप्रोच करना चाहते हैं, आपको लेकर बहुत इमोशनल हो रहे हैं, इस कनेक्शन की एक न्यू बिगनिंग चाहते हैं एंड डेफिनेटली आप में से कई लोग सोलमेट्स एंड कुछ लोग ट्विन फ्लेम्स हो सकते हैं। तो ये चल रहा है आपके पर्सन के मन में, दिल में, दिमाग में। वो सेपरेशन फेस ओवर करना चाहते हैं, नो कॉन्टैक्ट की जो सिचुएशन है वो ख़त्म करना चाहते हैं और फाइनली इस कनेक्शन की एक नई शुरुआत करना चाहते हैं। आपको बहुत मिस करते हैं और थर्ड पार्टी सिचुएशन में उनका ध्यान बिल्कुल नहीं लगता है। जिस भी पर्सन ने उन्हें मैनिपुलेट किया या फिर जिसको भी इन्होंने आपके ओवर चूज़ किया, उस थर्ड पार्टी सिचुएशन से ये टोटली फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं। हो सकता है आप में से कई लोगों को six six six, seven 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 या फिर three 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 angel numbers बहुत दिखाई देते हो। कुछ लोगों को four four four, forty six number कई लोगों के लिए फोर्टी सिक्स डेट प्रोमिनेंट हो सकती है।
एंड फोर्टी सिक्स डेट नहीं, सॉरी फोर्टी सिक्स नंबर या फोर्टी सिक्स एज आप लोगों के लिए प्रोमिनेंट हो सकती है। तो ये है एनर्जी, जेमिनाई की एनर्जी बहुत स्ट्रॉन्ग है यहाँ पर। अब मैं चेक कर रही हूँ कि आपके पर्सन का नेक्स्ट मूव क्या हो सकता है एंड कब तक हो सकता है, और मीन वाइल आप लोगों के लिए क्या गाइडेंस है। ये डेक उल्टा पकड़ा है, इसको सीधा पकड़ते हैं। तो प्लीज़ डिवाइन बताएं, Cancer, Pisces, Scorpio मेरे व्यूअर्स हैं, उनके पर्सन का नेक्स्ट मूव क्या हो सकता है एंड कब तक हो सकता है। द लवर्स, लवर्स का कार्ड दो बार आया है, मैं क्या ही बोलूँ अब, डेफिनेटली प्यार दोनों साइड से है। Next six days, six week, six months आप लोगों के लिए बहुत प्रोमिनेंट हो सकते हैं, कुछ लोगों के लिए सिक्स आवर्स भी, जब आपके पर्सन आपके साथ रीयूनियन करेंगे। एंड इस बार रीयूनियन परमानेंट होगा क्योंकि वो टोटली प्योर, पूरी तरीके से अवेयर और अवेकन्ड हो चुके हैं। उन्हें आपके बिना लाइफ का समझ में आ गया है कि अगर आप नहीं हो तो लाइफ में कुछ भी अच्छा नहीं है, और अगर आप हो तो सब कुछ परफेक्ट है। आप दोनों मिलकर हर एक मुश्किल का सामना कर सकते हो। तो आप दोनों का रीयूनियन बहुत नियर है और फाइनली आप, आपके स्पेशली इंतज़ार के ख़त्म होने का टाइम आ चुका है। अब मैं चेक कर रही हूँ कि मीन वाइल आप लोगों के लिए क्या गाइडेंस है। आप में से कई लोग खुद से कांटेक्ट करना चाहते होंगे, तो आपको खुद से कांटेक्ट करना चाहिए नहीं, आपको खुद से कांटेक्ट नहीं करना चाहिए क्योंकि आपके पर्सन को भी थोड़ा टाइम चाहिए चीज़ों को समझने में, चीज़ों को बैलेंस करने में, आपको अप्रोच करने में, तो वो टाइम आपको उन्हें देना चाहिए। मीन वाइल आप लोगों के लिए क्या गाइडेंस है? द सोर्स, डिवाइन से प्रेयर कीजिए, डिवाइन से मैनिफेस्टेशन कीजिए, डिवाइन के सामने दिल खोल के रख दीजिए। डेफिनेटली डिवाइन आपके प्रेयर्स, मैनिफेस्टेशन सुन रही है, कबूल कर रही है और आप दोनों का कंप्लीशन, रीयूनियन बहुत नियर है। May God bless you friends, congratulations in advance. आप में से बहुत सारे लोगों को बहुत जल्दी उनके मैसेज, कॉल, टेक्स्ट रिसीव हो सकते हैं और डेफिनेटली आप लोगों का रीयूनियन स्टार्ट हो चुका है, रीयूनियन का टाइम स्टार्ट हो चुका है। तो जिन जिन लोगों को मैसेज, कॉल, टेक्स्ट रिसीव हो, जिन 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 लोगों का रीयूनियन हो, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं क्योंकि उनसे बाकी लोगों को मोटिवेशन मिलता है। Thank you so much for watching friends. If you like, don't forget to thumbs up and share this in your group. May God bless you. Take care.